हेलो दोस्तों, Study Ocean में आपका welcome है। आज से हम हरियाणा सामान्य ज्ञान की जो Arihant की बुक है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। Haryana Gk के जो पार्ट है, कितने हैं पार्ट है haryana Gk के, इसमें 25 पार्ट है, जिसमें हम वन बाय वन करेंगे। जैसे हरियाणा एक दृष्टि में, हरियाणा का इसमें प्राचीन और मध्यकालीन हरियाणा के बारे में बताया गया है, हरियाणा का आधुनिक इतिहास और भौगोलिक परिदृश्य के बारे में बताया है कि ये वन बाय वन टॉपिक हम करेंगे। एक एक वीडियो में हमारे haryana Gk की पूरी Arihant की बुक है ये, जो आपके लिए, जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जैसे अभी अप्रैल मंथ में सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा, इसके लिए वो आपके लिए बेनिफिट होगा। चलो स्टार्ट करते हैं हरियाणा एक दृष्टि में। सबसे पहले हरियाणा का हमें भौगोलिक परिदृश्य के बारे में पता होना चाहिए। पहला क्या है, भौगोलिक अवस्थिति। देखिए हरिया भारत में हरियाणा की जो भौगोलिक स्थिति है उसके बारे में हमने बताना है कि जो भारत के हरियाणा भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? भारत के उत्तर पश्चिम में, देखिए नॉर्थ वेस्ट में है। अक्षांशीय विस्तार मतलब कि इसका लैटिट्यूडनल, लैटिट्यूडनल विस्तार है वो सताईस डिग्री थर्टी नाइन मिनट और उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री पचपन मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। और इसका अक्षां देशांतर विस्तार, देशांतर विस्तार का मतलब क्या है, लॉन्गिट्यूडनल जो विस्तार है इसका आ, कितना है, चौहत्तर डिग्री अट्ठाईस मिनट पूर्वी देशांतर से सतहत्तर डिग्री छत्तीस मिनट पूर्वी देशांतर तक है। फिर इसका जो हरियाणा का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है, एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है। सीमावर्ती राज्य की हरियाणा के साथ के हरियाणा जो राज्य है उस वो किस किस के स्टेट के साथ साथ लगता है। उत्तर में अगर देखें तो हरियाणा के उत्तर में हिमाचल प्रदेश है और दक्षिण दक्षिण पूर्व में राजस्थान है, पूर्व में क्या है, उत्तर प्रदेश है, दिल्ली में व उत्तराखंड है और उत्तर पश्चिम में पंजाब व चंडीगढ़ है। सबसे उत्तरी जिला हरियाणा का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है, पंचकूला है। और सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है, मेवात है। प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी है हरियाणा की, यमुना, घग्गर, सरस्वती, साहिबी, इंदौरी तथा मारकंडा।
हरियाणा का जन, हरियाणा की जो जनसंख्या है कितनी है? दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ है। और इसमें जिसमें पुरुष कितने हैं? एक करोड़ चौंतीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ चौंतीस है। और महिला एक करोड़ अठारह लाख छप्पन हज़ार सात सौ अट्ठाईस है। और इसमें हरियाणा का जो जनसंख्या घनत्व है कितना है? पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति किलोमीटर है। लिंगानुपात कितना है हरियाणा का? आठ सौ सतहत्तर है। लेकिन अब अगर हम दो हज़ार इक्कीस की जनगणना देखें तो अब तो जो लिंगानुपात है वो बढ़ गया है। साक्षरता दर है कितनी है? छिहत्तर पॉइंट छः परसेंट है। और पुरुष इसमें जो साक्षर है कितने हैं? Eighty five point four percentage है। और महिला कितनी है? Sixty six point eight percent है। हरियाणा का प्रशासनिक परिचय कि राज्य का मुख्य नाम क्या है? हरियाणा। राज्य की स्थापना कब हुई थी? हरियाणा राज्य की स्थापना एक नवंबर 1966 को हुई थी। राज्य के नाम का अर्थ क्या है? परमेश्वर या हरि, ईश्वर का निवास। और राज्य की जो हरियाणा राज्य की राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। और इसमें मंडल कितने हैं? छः। और जिले कितने हैं? बाईस जिले हैं। लोकसभा सदस्य, हरियाणा राज्य में जो लोकसभा के सदस्य कितने हैं? दस हैं। और राज्यसभा के सदस्य पाँच हैं। विधानसभा सदस्य कितने हैं? नब्बे प्लस एक। एक मतलब क्या है? जो मनोनीत किए जाते हैं राज्यपाल के द्वारा। और उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट कहाँ पर है हमारा हरियाणा का? चंडीगढ़ में है। हरियाणा के प्रमुख जिलों का नामकरण कि जो हरियाणा के बाईस जिले हैं उनका जो नामकरण है वो भिन्न भिन्न तरीके से हुआ है। जैसे सिरसा है, ये सारस्वत ऋषि जो सिरस पेड़ के नाम पर रखा गया है। और फतेहाबाद बाबा फतेह चंद के नाम पर रखा गया है। जो भिवानी है राजा भवानी सिंह के नाम पर रखा गया है। जो रेवाड़ी, जो रेवाड़ी जिला है ये राजा रेवत ने रेवती को दान में दिया था और रेवती के नाम पर ही रेवाड़ी पड़ा। चरखी दादरी दादर झील के नाम पर है। ये दादर झील में बहुत सारे क्या होते थे, दादर का मतलब क्या होता है संस्कृत में मेंढक होता है, तो ये इसके नाम पर झील के नाम पर क्या रखा गया? चरखी दादरी रखा गया। महेंद्रगढ़ राजा महेंद्र सिंह के नाम पर रखा गया। गुरुग्राम जो गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर रखा गया। जींद है जो जींद जिला जयंती देवी का मंदिर है जींद में, उसके नाम पर जींद जिला का नाम रखा गया। कैथल है जो हम हनुमान जी की जन्मस्थली है। करनाल दानवीर कर्ण के नाम पर। कुरुक्षेत्र कौरवों का क्षेत्र माना जाता है। अम्बाला अम्बालिका के नाम पर इसका नामकरण किया गया अम्बाला का। पंचकूला पांच कूप मतलब कि पांच कुएं हैं या पांच नदियों का संगम है यहाँ पर होता है, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया? पंचकूला।
और यमुनानगर यमुना नदी के किनारे स्थित होने के कारण इसका नाम क्या रखा गया? यमुनानगर। मेवात, इसमें मेव जाति की अधिकता के कारण रखा गया। पलवल, पुलाम बसुर की राजधानी के नाम पर पलवल रखा गया। फरीदाबाद, बाबा फरीद के नाम पर। झज्जर जिला छज्जू किसान है उसके नाम पर इस जिले का नाम रखा गया। रोहतक तारावती रानी के पुत्र रो, रोहतास के नाम पर। सोनीपत श्रवण कुमार के नाम पर और पानीपत पाणिनि ऋषि के नाम पर रखा गया। हरियाणा के जो भौगोलिक क्षेत्रों के उपनाम दिए गए हैं, जैसे सिटी ऑफ पार्क या जिसे धर्म नगरी भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है सिटी ऑफ पार्क? धर्म नगरी कुरुक्षेत्र को कहा गया है। ब्रॉन्ज सिटी और वीरभूमि रेवाड़ी जिले को कहा गया है। Heart of Haryana, heart of Haryana कौन है? जींद जिले है। और तालाबों और बावड़ियों का शहर नारनौल, नारनौल कहाँ पे है? महेंद्रगढ़ में है। हरियाणा का पेरिस किसको कहा जाता है? करनाल को कहा जाता है। साइबर सिटी, जिसे साइबर सिटी भी और मनोरंजन सिटी भी कहा जाता है, कौन है? गुरुग्राम जिले को कहा जाता है। पेपर सिटी गुरुग्राम को, यमुनानगर को कहा जाता है। और शुगर सिटी इसको क्या कहा जाता है? पलवल। और रोहतक को क्या कहा जाता है? शुगर सिटी कहा जाता है। बुनकर नगरी किसको कहा जाता है? पानीपत को। नैनो सिटी पंचकूला को कहा जाता है। सिटी ऑफ कॉटन पलवल किसको कहा जाता है? सिटी ऑफ कॉटन पलवल को कहा जाता है। पिंक सिटी फतेहाबाद को कहा जाता है। मैग्नेट सिटी या स्टील सिटी हिसार को कहा, जिले को कहा जाता है। मछुआरों का स्वर्ग, मछुआरों का स्वर्ग किसको कहा जाता है? हथनी कुंड को कहा जाता है। यमुनानगर में है ये। भारत का क्यूबा और मंदिरों की नगरी या हरियाणा का काशी किस जिले को कहा जाता है? भिवानी को कहा जाता है। पीछे आया हुआ था एच एस एस सी ने किसी पेपर में दिए रखा था कि मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? भिवानी जिले को कहा जाता है। विज्ञान नगरी या उपकरणों का शहर अम्बाला को कहा जाता है। शहीदों को शहर झज्जर का कहा जाता है। और ट्राई सिटी मतलब कि तीन, तीन सिटी किसको कहा जाता है? पंचकूला, चंडीगढ़ और मोहाली को कहा जाता है। हरियाणा के अब प्रतीक चिन्ह है कि प्रतीक चिन्ह के रूप में एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। एच एस एस सी एक तो पूछ ही लेती है। जैसे जो राज्य, हरियाणा राज्य का जो वृक्ष है उसको कौन सा माना गया है? पीपल को माना गया है। पीपल को हरियाणा का राजकीय वृक्ष माना गया है। पीपल वृक्ष के जो सभी पात पार्ट है जैसे जड़, तना, पत्ती, छाल और फल आदि सभी उपयोगी है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है इसको क्या कहा जाता है? फिकस रेलिगियोसा।
फिकस रेलिगियोसा कहा जाता है। कई बारी ये ना पूछ के एग्जामिनर क्या दे दे, फिकस रेलिगोसा नाम दे दिया जाता है। पीपल ना देकर और पूछ ले कि पीपल की जगह नाम ना देकर क्या दे दे, फिकस रेलिगियोसा कहा दे दे। तो मतलब कि क्या है पीपल, और इसका यह जो वैज्ञानिक नाम क्या है, फिकस रेलिगियोसा कहा जाता है। राजकीय फूल, देखिए हरियाणा का राजकीय फूल क्या है, पुष्प क्या है, कमल है। और यह एक जलीय पौधा है। ये दो प्रकार का होता है, एक तो लाल कमल और एक सफ़ेद कमल है। और इस जो कमल का वैज्ञानिक नाम क्या है, लिम्बो, नीलम्बो न्यूसीफेरा। क्या है, नीलम्बो न्यूसीफेरा है। और राजकीय पक्षी, हरियाणा का राजकीय पक्षी किसको कहा जाता है, ब्लैक फ्रैंकोलिन को कहा जाता है। इसे काला तीतर के रूप से में भी जाना जाता है। यह मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है, उत्तर और मध्य भारत में पाया जाता है। हरियाणा के अधिकांश खेतों में ये घूमते हुए नजर आते हैं। ये राजकीय पशु जिसको क्या कहा जाता है, ये ब्लैक बक के नाम से भी जो राज्य पशु है ये क्या है, ब्लैक बक है। और इसके जो सींग है चक्राकार के होते हैं, ये तीन से चार बार मुड़े हुए होते हैं। अब आ जाता है हरियाणा का जो राजकीय खेल है कुश्ती। कौन सा है खेल, कुश्ती को माना गया है। यह एक द्वंद्व युग है। क्या क्या है, एक द्वंद्व युद्ध है जो बिना किसी शस्त्र की सहायता से केवल शारीरिक बल के सहारे लड़ा जाता है। पुराणों में इसको क्या कहा जाता है, मल क्रीड़ा के रूप में इसका वर्णन किया गया है। किसका वर्णन किया गया है, मल क्रीड़ा का वर्णन किया गया है। ओके दोस्तों, आज हम, आज हमने क्या है जो हरियाणा, ये कौन सी बुक है बेटा, Arihant की बुक है, जिसमें मैं पूरे के पूरे टॉपिक करवाऊंगी, 25 के 25 टॉपिक करवाऊंगी जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम प्राचीन और मध्यकालीन भारत करेंगे। Thank you बेटा।